आइए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि आप कैसे किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के खिलाफ insurance regulatory and development authority of India, जिसको IRDAI या फिर IRDA कहा जाता है, उसके पास अपनी शिकायत भेज सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिपार्टमेंट है और अगर आपको किसी भी इंश्योरेंस कंपनी से कोई भी समस्या है और आपकी समस्या उन लोग दूर नहीं कर रहे तो आप अपनी शिकायत IRDA के पास भेज सकते हैं। तो फ्रेंड्स, IRDA के पास अपनी शिकायत भेजने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। सबसे पहली चीज़ ये है कि आ, इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है policy holder dot G O V dot in और इसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दी है, तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए और आप इसकी वेबसाइट विजिट कर लीजिए आपको और पढ़ लीजिए, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये है फ्रेंड्स कि इनके पास IRDA के पास कंप्लेंट भेजने से पहले आपको अपनी इंश्योरेंस कंपनी के हेड ऑफिस या फिर आपके स्टेट का Zonal Office या फिर Regional Office या Divisional Office, जो भी ऑफिस है उनका आपके स्टेट का या फिर उनका जो हेड ऑफिस है, उनको अपनी शिकायत भेजना ज़रूरी है। तो ये बात का ध्यान रखिए। तो देखिए, IRDA के बाद आ, के पास अगर आपको अपनी कंप्लेंट भेजनी है तो सबसे पहले जो आपकी इंश्योरेंस कंपनी है उसके Regional Officer को या फिर Divisional Officer को या Zonal Officer को या फिर हेड ऑफिस में अपनी शिकायत भेजिए और पूरा मतलब आप लिख के भेजिए अच्छे से कि आपको क्या प्रॉब्लम है। अगर उसके साथ आपको कुछ लगता है कि कुछ documents लगाने हैं, अटैच करने हैं, तो वो भी अटैच करिए। आप चाहें तो पोस्ट से भेज सकते हैं या फिर चाहे तो ईमेल कर सकते हैं। तो अगर आप पोस्ट से भेज रहे हैं तो आप स्पीड पोस्ट कीजिए या रजिस्टर्ड पोस्ट करिए और जो उसकी रसीद मिलती है उसको रख लीजिए, तो आपके पास प्रूफ रहेगा कि आपने आ, अपनी जो शिकायत है आपके इंश्योरेंस कंपनी के Regional Office या बड़े ऑफिस भेजी थी। दूसरी चीज़ ये है फ्रेंड्स कि अगर आप ईमेल करते हैं तो उस ईमेल की कॉपी आप रख लीजिए, पीडीएफ में कन्वर्ट करके रख लीजिए, ताकि इन फ्यूचर अगर आपको IRDA के पास शिकायत भेजनी रही तो आप उस पीडीएफ फाइल को IRDA को दिखा सकें कि आपने इंश्योरेंस कंपनी को कांटेक्ट किया था। तो देखिए, सबसे पहले आपने जब बड़े ऑफिस अपने इंश्योरेंस कंपनी के कांटेक्ट कर लिया है और उन्होंने आपकी जो मदद की है उससे आप संतुष्ट नहीं हैं, या फिर समझ लीजिए जो आपको रिस्पॉन्स प्रोवाइड किया गया है उससे आप सेटिस्फाइड नहीं है, या फिर आपकी प्रॉब्लम वैसी की वैसी ही पड़ी हुई है, कोई काम ही नहीं हुआ उसमें, तो अब आप insurance regulatory development authority of India यानी कि IRDAI या फिर IRDA को अपनी कंप्लेंट भेज सकते हैं। तो देखिए, इन लोग बोलते हैं कि अगर आपको IRDA को कंप्लेंट भेजना है तो आप इनके टोल फ्री नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर टोल फ्री नंबर दिया हुआ है इनका, तो इस पर आप कॉल कीजिए और आपको अगर कुछ भी पूछना है तो आप पूछिए। आप चाहें तो ईमेल कर सकते हैं इनको, complaints at the rate of I R D A dot G O V dot in, ये इनका ईमेल एड्रेस है, इस पर आप ईमेल कर सकते हैं। और ईमेल जब आप करेंगे तो आपको जो भी इंश्योरेंस कंपनी ने जवाब दिया है या जो भी आपने उनको कंप्लेंट भेजी थी उसकी एक कॉपी ज़रूर अटैच कर दीजिएगा। तो मतलब ये क्लियर रहेगा इनको कि आपने इंश्योरेंस कंपनी को अपनी पहले कंप्लेंट भेजी थी। उसके अलावा फ्रेंड्स, इन लोगों ने एक पोर्टल बना के रखा है IRDA का, आ, इस पे इसकी भी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दी है। तो इस पे आपको आके आ, अपना अकाउंट बनाना है। तो देखिए यहाँ पर क्लिक here to register लिखा है, तो आप क्लिक here कीजिए, इस लिंक पे क्लिक कीजिए और अपना अकाउंट बना लीजिए और लॉगिन हो जाइए। लॉगिन होने के बाद आप किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के अगेंस्ट अपनी शिकायत दर्ज करवा पाएंगे IRDA के पास। उसके अलावा फ्रेंड्स, आप चाहें तो आ, ये IRDAI बोलता है कि आप कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिंक दिया है, तो इस टाइप का कुछ फॉर्म आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसको अच्छे से मतलब पढ़ लीजिए और भर लीजिए, और जो भी आपकी परेशानी है यहाँ पर आप टिक मार्क कर दीजिए या सेलेक्ट कर दीजिए जो भी है, और उसके बाद इसको साइन वगैरह करके भेज दीजिए। तो आपको ये जो भेजना है वो यहाँ पर भेजना है, ये जो एड्रेस आपको दिख रहा है हैदराबाद का एड्रेस है, पर इन फ्यूचर हो सकता है कि ये एड्रेस चेंज हो जाए। तो आ, इस, इस पेज की मैंने ऑफिशियल जो लिंक है वेबसाइट की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया है, तो आप एक बार आके चेक कर लीजिए कि आपको एग्जैक्टली किस एड्रेस पे आपकी कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म और कोई सपोर्टिंग documents या कोई लेटर आपको भेजना है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ कि आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे आप किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के खिलाफ insurance regulatory and development authority of India के पास अपनी शिकायत भेज सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.